नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और एक डेटिंग एप्लिकेशन का ड्यूटूरियल वीडियो लेके इसके पहले भी मैं दो ड्यूटूरियल वीडियो बना चुका हूँ डेटिंग पारे में Tinder और Happn आपने वो दो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक नीचे रेस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप जाके ज़रूद चेक कीजिएगा अब यहां पर बात है कि जब भी डेटिंग आप आप देखोगे वो कहीं न कहीं Tinder से इंस्पार्ड है तो इसका इंटर एप्लिकेशन में जो भी फीचर्स आपको मिल जाता है बाकी डेटिंग एक में कहीं न कहीं वो फीचर्स आपको देखने को मिलता है जैसे हैपन एप्लिकेशन में भी आप देखोगे आपको सेम फीचर्स मिलता है और उसके उपर यूनिक फीचर्स मिलता है किसी भी क्या अलग सा यूनिक फीचर मिल जाते हैं उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कास करेंगे और ये भी देख लेंगे इस एप्लिकेशन को कैसे आप चला पाओगे तो इस वीडियो को हम तक देखी और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए और साथ में बेल आइक उन दबना मत भूलिएगा तक ये टेकनलोजी के रिलेटेड ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे नमस्कर दोस्तों मैं हूँ कॉस्तब आप देख रहे हो टेकी बॉर्ण सो लेट स्टार्ट तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बंबल एप्लिकेशन का एक फुल टुटोरियल लेके यहाँ पे कैसे आप लॉगिन कर पाओगे अपना एकाउंट कैसे बना पाओगे यहाँ पे आपको एकाउंट का फुल्फिल कंपलिट करने के लिए या account verify करने के लिए क्या क्या procedure यहां पर आपको करना है और अपने profile को कैसे आप सजा पाओगे सारा information देखे उसके बाद आपको कैसे profile का preference मिलता है उसके साथ match कैसे कर पाओगे चैट कैसे कर पाओगे और bumble application में जो unique feature आपको मिल जाता है एक comment centric application है अगर आपका profile mail है और कोई कोई भी omen profile के साथ आपका match होता है उसके बाद भी आप उस profile के साथ कोई chat initiate नहीं कर पाओगे यहां पर power दिया गया है कोई omen profile ही कोई भी match होने के बाद chat initiate कर पाएगा 24 गंटे के अंदर उसके बाद वह unmatch हो जाता है आप और भी 24 गंटे के लिए उसको time दे पाओगे time extend कर पाओगे और कोई भी अगर आपको chat initiate करता है तो आपको भी मिल जाता है मौका 24 गंटे के अंदर उसको reply देने के लिए नहीं तो वह unmatch हो जाएगा automatically और यहां पर आपको सिर्फ dating नहीं dating के साथ साथ अगर आप friendship करना चाते हो या business communication grow करना चाते हो वह सारा platform में आपको same application में मिल जाता है bumble में तो आज की इस वीडियो में देखेंगे bumble application को कैसे आप चलापाओगे फूरा details में step by step discuss करेंगे तो next time चले जाएगे मेरे mobile के screen पर तो देखिए तो दोस्तो मैं आचुका हूँ मेरे mobile के main screen पर जल्दी से open कर लेते है play store और play store open होते ही हम लोग search कर लेंगे bumble तो आप देख सकते हो bumble application का icon जल्दी से install बटन पर click कर देते हैं तो यह मेरे mobile पर install हो रहा है bumble dating and friends एप install हो चुका है यहाँ पे open बटन पर click करके मैं open कर सकता हूँ यह हम लोग सीधे चले आएंगे मेरे mobile के main screen पर आप देख सकते हो bumble application का icon जल्दी से click करके open कर लेते हैं तो application open होते ही आपको पहले करना है application में login तो यहाँ पे आप अपने facebook account से भी login कर सकते हो या अपना mobile number देके भी login कर सकते हो mobile number देके login करने से आपके mobile number पर आजाएगा एक OTP यहाँ पे आप डाल दोगे अपना OTP और फिर next step पे यहाँ पे आपको set करना है अपना location उसके बाद bumble application का privacy policy आपको accept कर लेना है और फिर next step पे यहाँ पे आप दे दोगे अपना name जो आप बाद में कभी change नहीं कर पाऊगे और यह name आपके profile पे show होगा फिर आपको यहाँ पे दे देना है अपना profile picture आप एक से जादा भी यहाँ पे अपना photo डाल सकते हो तो अपना photo आप अपने facebook account से instagram account से डाल सकते हो या photo upload कर सकते हो अपने mobile से या mobile camera से आप photo खीच के भी यहाँ पे upload कर सकते हो तो यहाँ पे आपको multiple picture upload करने का option मिल जाएगा फिर आपको यहाँ पे दे देना है अपना date of birth next step पे आप चूस कर लोगे अपना gender तो यहाँ से जब भी आप अपना gender चूस करोगे नीचे आपको gender का specification चूस करने का option मिल जाएगा तो जैसे आप man चूस करोगे तो यहाँ पे उसके अंडर आपको specific man का सारा category मिल जाएगा चूस करने के लिए आप यह चूस कर सकते हो या यह optional है आप नहीं भी कर सकते हो वैसे अगर आप gender में women चूस करोगे तो उसके अंडर भी specific women का बहुत सारे category मिल जाएगा जो आप यहाँ से select कर सकते हो पर यह भी optional है और अगर आप non binary चूस करते हो तो इस के अंडर भी आपको specific gender चूस करने का option मिल जाएगा पर यह सारे specification optionals रहेगा उसके बाद आप अपने profile पे अगर अपना gender show करना चाते हो तो आप कर सकते हो अगर नहीं करना चाते हो toggle button off करके आप अपना gender यहाँ पे show नहीं कर सकते हो bumble application में या profile पे फिर यहाँ पे आप चूज कर सकते हो bumble application को आप किस चीज के लिए यूज करना चाते हो date या friendship के लिए या business के लिए तो आपको यहाँ पे तिन अलग-अलग category मिल जाएगा bumble application में अपना potential match धुनने के लिए अभी गर आप date चूज करते हो तो यहाँ पे आपको चूज करना है कौन से gender को आप date करना चाते हो तो यहाँ पर भी आपको main, women या non-binary people का option मिल जाएगा आप यहाँ से कोई भी option एक चूज कर सकते हो और अगर आप सारे option चूज करना चाते हो तो I am open to dating everyone इस struggle बटन को आप on करके सारे option चूज कर पाओगे तो जो भी gender specification आप preference पे चूज करोगे उसी gender preference का आपको यहाँ पे profile शो होगा next step पे आपको select कर लेना है किस चीज के लिए आप bumble application में अपना date चूज करना चाते हो फिर आपको यहाँ पे build my profile अपना profile create करना है यहाँ पे आप अपने Instagram profile को भी अपने bumble application के साथ link कर सकते हो उसके लिए नीचे आपको connect Instagram option पे click कर देना है और फिर आप यहाँ पे अपना Instagram का ID और password दे के login कर पाओगे और अपने Instagram profile को bumble के साथ link कर पाओगे तो आपके Instagram का सारे post यहाँ पे show होगा bumble application में फिर आपको यहाँ पे choose कर लेना है minimum आपका 5 interest तो यहाँ पे आपको अपना interest चूश करने के लिए बहुत सारे category मिल जाता है जैसे self care, sports, creativity, going out, staying in, film and tv, reading, music, food and drink, traveling, paid, values and traits, bumble, values and alice फिर next step पे आपको choose करने है अपना height फिर आप select कर लोगे अपना workout habit यहाँ पे आपको मिल जाएगा अपना zodiac sign select करने का भी option फिर आप choose कर लोगे अपना highest education qualification फिर यहाँ पे आप दे दोगे अपना drinking habit और smoking habit भी next step पे आपको यहाँ पे answer देना है would you like to have children or not फिर आप select कर लोगे अपना religion और अपना political learning या political view फिर आपको यहाँ पे मिल जाएगा अपने profile के लिए कुछ question answer देने का option तो यहाँ पे scroll करके आपको बहुत सारा question का option मिल जाएगा जहाँ पे click करके यहाँ पे आप अपना answer दे सकते हो और submit कर सकते हो उसके बाद आपको यहाँ पे दे देना है अपना about me या अपना थोड़ा bio लिखने का option अब आपका profile हो गया है ready पर यहाँ पे आपको ध्यान रखना जरूरी है के bumble woman centric एक application है तो woman make the first move तो कोई भी profile के सा अगर match होता है उसके बाद उसको मिल जाएगा 24 hours का time chat initiate करने के लिए reply देने के लिए फिर यहाँ पर आप देख पाओगे bumble application का कुछ terms and condition and guideline आपको I agree option पे click कर देना है फिर आप आजाओगे bumble application के main interface पे time to catch feeling start swiping option पे आप click कर दोगे तो यहाँ पर भी आप देखोगे tinder application के तरह कोई भी profile को आप scroll करके check कर पाओगे और आपको पसंद हो तो आप right swipe कर पाओगे या आपको ना पसंद हो तो left swipe कर पाओगे अभी application के main interface पे आप देखोगे नीचे आपको मिल जाएगा 4 option अपने profile का option match option like option और chat option profile option पे जाके उपर आप देख पाओगे अपना profile picture जो premium feature spotlight और super sweep spotlight option पे जाके यहाँ पे आप 10x more matches कर पाओगे इसको subscribe कर पे यहाँ पे आपको मिल जाएगा बहुत सारे plan जैसे 30 spotlight आपको मिल जाता है 899 रूपीज में 15 spotlight 499 रूपीज में 5 spotlight 199 रूपीज में और 1 spotlight 59 रूपीज में सेम तरीके से अगर आप super swipe option पे जाओगे तो इसको subscribe कर पे आपका conversion rate दसगुना बर जाएगा यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा super swipe का बहुत सारे subscription plan जैसे 30 super swipe आपको मिल जाता है 599 रूपीज में 15 super swipe 299 रूपीज में 5 super swipe 119 रूपीज में और 2 super swipe 59 रूपीज में अभी कोई भी spotlight package को आप subscribe करने जाओ इक से साथ आपको मिल जा 30 spotlight के लिए 899 रूपीज यहाँ पे आपके पास अगर कोई google play store का coupon code हो वो भी आप apply कर पाओगे फिर नीचे आपको मिल जाएगा payment का option अभी आपको continue option पे click कर देना है तो यहाँ से आप देख सकते हो आप अपने credit card debit card से UPI ID से mobile payment wallet से net banking से या कोई code redeem करके pay करके subscribe कर सकते हो सेम तरीके से कोई भी super swipe आप subscribe करने जाओ तो यहाँ पे उसके साथ आपको मिल जाता है offer में कुछ spotlight का भी option जो आप इसके साथ package में add कर सकते हो और यहाँ पर भी super swipe subscribe करने के लिए आपको pay करना है google play store से तो 30 bumble super swipe का price आप देख सकते हो 599 रूपीज इसमें भी आप अपना coupon code apply कर सकते हो नीचे आपको मिल जाएगा payment का option अभी आपको continue option पे click कर देना है तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा credit card, debit card, UPI ID, mobile payment wallet, net banking और code rhythm करके pay करने का option और subscribe करने का option अभी नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 2 subscription package premium और boost premium में आपको मिल जाता है unlimited likes, बी लाइन, एडवन्स फिल्टर, इनकोग्निटो मोड, ट्रावेल मोड, 5 सुपर स्वाइब आवीक, 1 स्पोटलाइट आवीक, अनलिमिटेड एक्स्टेंड, अनलिमिटेड रिमैच, अनलिमिटेड बैक ट्रेक और boost package में आपको मिल जाता है unlimited like पर यहाँ पे बी लाइन, ए 99 रुपीज से, तो कोई भी premium package आप subscribe करने जाओ, उपर आप देख पाओगे, यहाँ पे आपको क्या-क्या features मिल जाता है, जैसे see who likes you, speed dating का option, advance filter भी आपको मिलता है, travel mode यहाँ पे आप active कर पाओगे, फिर आपको मिल जाता है incognito mode पे भी search करने का option, plus boost feature में जो भी सारा features है व option भी मिल जाता है, one time payment 4999 रुपीज, six month के लिए आपको यहाँ पे package मिलता है 2299 रुपीज में, और आपको एक month का एक package मिलता है 499 रुपीज में, तो यहाँ से आप premium या boost कोई भी package subscribe करने जाओ, उस package को आप select कर लोगे, जैसे मैंने 3 months का subscription package select किया, और नीचे get 3 months for 1299 रुपी पे click कर देना है, और यहाँ पर भी आपको credit card, debit card से, UPI से, mobile payment wallet से और code redeem करके payment करने का option मिल जाएगा, और premium या boost package subscribe करने का option मिलता है, अभी bumble application में, spotlight, super swipe, premium और boost subscription package छोड के भी, अपने profile option पे डाहिने तरफ उपर आपको मिल जाएगा, एक QR code का option, तो यहाँ पे अपना QR code scan कर करके भी, आपको मिल जाएगा, exclusive access, buzzing and event and feature treat में, फिर बाएं तरफ three line option पे click करोगे, तो यहाँ पे आप अपना mode date से कभी भी friends या business mode में switch कर पाऊगे, और ढाहिने तरफ उपर settings option पे जाओगे, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा date, friends या business mode, और फिर date mode आप कभी भी off करके भ सकते हो, snooge option पे जाके आप अपने profile को invisible लग सकते हो, 24 hour, 72 hours, one week या indefinite के लिए, आप अगर premium subscription लेते हो, तो अपने profile को incognito mode पे भी आप डाल सकते हो, फिर आपको मिल जाता है travel mode यूज करने का option, पर इसके लिए आपको ज़रूरत है कोई भी premium membership में अपने profile को upgrade करने की, जहा से आप अपना location कभी भी change कर सकते हो, travel के द्वरान, फिर आपको मिल जाता है video auto play settings option, notification setting option, contact and faqs, security or privacy, video auto play में आप कोई भी profile सर्च करोगे, तो उहाँ पर अगर कोई video होता है, तो वो wifi में या cellular data पे, only wifi में या never autoplay video आप set कर पाऊगे, notification option पे जाके आप कोई भी नया message, नया admire, नया match और expiring match का push notification या email notification off on कर पाऊगे, और profile related कोई tips आता है, तो उसका भी push notification आप यहाँ से off on कर पाऊगे, फिर आपको मिल जाता है bumble event, the good stuff और research and survey related भी notification, control करने का option, उसके बाद contacts and faqs में आपको मिल जाता है, contact us, faq, time of services, privacy policy और advertising का सारा options, फिर security and privacy option पे जाके आप अपना login method change कर पाऊगे, आपका अगर current login method mobile number रहा तो वो आप facebook login से भी switch कर पाऊगे, अपना biometric login भी यहाँ पे active कर पाऊगे, और privacy settings option पे जाके आपको मिल जाता है marketing permission, switch करने का option, personalized marketing permission यहाँ पे आप set कर पाऊगे, जैसे facebook, instagram, spotify, google या gfee, फिर आप strictly necessary permission यहाँ पे allow कर पाऊगे, और फिर last पे आपको मिल जाएगा settings option में, bumble application से sign out के लिए log out का option और account delete करने का option, अभी अपने profile को check करने के लिए आपके profile के उपर आपको click कर देना है, तो यहाँ पे आप देख पाऊगे, कोई other profile के सामने, आपका profile कैसे यहाँ पे show होगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा, अदर सारे picture, आपने जो question answer दिया है, उसका details, वो भी other profile scroll करके यहाँ पे आपके profile पे check कर पागेगा, नीचे दिखाए देगा आपका location, अभी आपको profile को edit करना है, तो edit profile option पे जाओगे, या अपने profile को complete करना है, तो complete my profile option पे जब भी आप click करोगे, यहाँ पे आप ऊपर लिए, फिर आपके profile में जो भी photos और video आपने already डाले हो, वो आप check कर पाओगे, switch कर पाओगे उसका position, और आपको और भी photos या video यहाँ पे add करना है, तो यहाँ पे plus button पे आप click कर दोगे, फिर आप अपने facebook account से, instagram account से, mobile के upload से photos या video upload कर पाओगे, यहाँ पे आप mobile camera से photo खीच को on करना है, तो bumble application खुद आपका base photo यहाँ पे automatically switch करके आपका dp set कर देगा, और अगर आप अपने profile को verify करना चाते हो, तो verify my profile not verified इस option पे click कर दोगे, तो आपके profile का verification process यहाँ पे start हो जाएगा, यहाँ पे random कोई position आपको दिखाए देगा picture में, उस photo के position को आपको capture करना है, उस position पे आपको एक photo यहाँ पे click करना है, तो इसके लिए take my photo option पे आप click कर दोगे, और आपके mobile का front camera यहाँ पे on हो जाएगा, तो यहाँ पे suggestion में जिस position में photo खिचने को बोला है, उस position पे आप अपना एक selfie photo खिच लोगे, तो आपके दोबारा खिचे के photo पे आपका face clearly option मिल जाएगा, और अगर आप सही pose में photo खिचते हो, तो submit option पे click कर दोगे, तो आप देख सकते हो, आपका profile verify होने में यह process हो रहा है, और यह checking के बाद आपके other photo से compare करने के बाद तुरंद verify हो जाएगा, अभी आप अपने profile option पे जाओगे, तो यहाँ पे आप देख पाओग आपके profile picture के नीचे आपका नाम, age और profile का एक verified batch आपको मिल गया है, आपका profile successfully verify हो चुका है, उसके साथ साथ नीचे आपको मिल जाता है my pay plan के under spotlight, super swipe, premium और boost यह सारे subscription features का option, यहाँ पे आपको additional एक service मिलता है safety and well being का, तो इस option पे जाके bumble application का, कुछ safety and well being related आपको block देखने को म mental exhaustion के उपर, feeling of rejection के उपर, harmful behavior या bumble to IRL के उपर, तो कोई भी topic में blog अगर आप पढ़ना चाते हो, तो क्लिक करके उसका सारा details आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो कोई भी topic का blog यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, फिर नीचे scroll करके आजाओगे तो आपको मिल जाएगा get help from bumble, your safety your emotional well-being और bumble values and guidelines का सारा details, अभी अपने profile पे और भी नीचे scroll करके जाओगे अपना profile का सारा details complete करने के लिए, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा my interest का option, जो भी आप डाले हो, उसको आप यहाँ पे edit कर पाओगे, addition कर पाओगे, फिर आपको यहाँ पे मिल जाएगा audio prompt का option, ज यहाँ पे scroll करके आपको बहुत सारे question का option मिल जाएगा, यहाँ से आप अपना खुद का option चूज कर लोगे, और फिर यहाँ पे आपको 30 seconds का एक recorded audio upload करने का option मिल जाएगा, अपना audio record करने के लिए नीचे आपको मिल जाएगा start recording का option, सेम तरीके से आप अगर कोई return prompt यहाँ प prompt का option मिल जाएगा, add new option पे click करके आप यहाँ पे देख पाऊगे बहुत सारे prompt का question जो आप सारे scroll करके चेक कर पाऊगे और इसका answer भी यहाँ पे कर पाऊगे, फिर आपको मिल जाएगा अपना bio या about me लिखने का option, और फिर basic option पे आप यहाँ पे add कर पाऊगे अपना work, education, gender, location और hometown, फिर more about me option पे आपको यहाँ पे add करने का option मिल जाएगा, अपना height, exercise habit, educational level, drinking, smoking habit, looking for kids, start sign, political और religion, details, next my pronoun option पे जाके, यहाँ पे आप maximum अपना three pronoun चूज़ कर पाऊगे अपने profile के लिए, और उसके बाद आपको मिल जाएगा अपना prefer language चूज़ करने का option, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, बहुत सारे language का option दिया हुआ है, जो आप search करके भी select कर पाऊगे, या नीचे scroll करके भी डाहिने तरफ box पे dig करके select कर पाऊगे, maximum यहाँ पे आप 5 language चूज़ कर पाऊगे, इसके साथ साथ जो भी आप match जून रहे हो, उनका preference language भी यहाँ से आप select कर पाऊ आप Instagram account को Bumble account के साथ लिंक कर पाऊगे, और सेम तरीके से Spotify account का भी ID और password डालके, लॉग इन करके Spotify account को भी Bumble application के साथ लिंक कर पाऊगे, अभी अपने profile option के बाद matches option पे जाओगे, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा अपना सारा match का suggestion, यहाँ पे डाहिने तरफ उपर speed dating option पे click करके, आपको यहाँ पे एक feature मिल जाता है, speed dating का, जो premium membership subscribe करने से ही आप unlock कर पाऊगे, speed dating पे आपको मिल जाता है, every Sunday from 7 to 8 p.m, chat to someone for 3 minute before seeing their photo, decide if you like them then play again, और see if you match at the end and enjoy a night of fun chats, और उसके बाद डाइने तरफ उपर आपको मिल जाएगा एक filter का भी option, इस option पे जाके, आपको मिल जाता है, अपने date filter करने का option, जैसे यहाँ पे किसको आप date करना चाते हो, वो आप यहाँ से select कर पाऊगे, men, women या non-binary people या all, फिर यहाँ पे अपने matches का age preference यहाँ पे आप डाल पाऊगे, 18 to 80 plus, आप अपने matches का आपके location से distance भी set कर पाऊगे, 0 से maximum 160 km तक, यहाँ पे आप अपना language preference भी set कर पाऊगे, अपने matches के लिए, फिर नीचे आपको मिल जाएगा advanced filter का option, advanced filter option आपको मिल जाता है, सिर्फ अपना profile कोई भी premium membership में upgrade करने के साथ साथ, जहाँ पे आप अपने matches का preference set कर पाऊगे, verified profiles only, height wise, exercise habit wise, education qualification, drinking और smoking habit wise, bumble date preference wise, या do they have और want children preference wise, फिर आपको advanced filter में मिल जाता है, start sign wise, political view wise और religious wise, advanced filter set करने का option, अभी नीचे match preference में आप देखो के कोई भी profile का, यहाँ पे profile picture, उसका name, age, gender, education qualification, जो भी details आपको यहाँ पे दिखाई देगा, उसके साथ साथ नीचे स्क्रॉल करके उस profile का about me, basic information, interest, कोई भी prompt का question answer, language preference, उस profile का others picture भी, आप यहा video prompt भी addition होता है, वो भी आप सुन पाओगे, और बाकी सारे prompt question का answer, profile के बाकी सारे photo के बीज-बीज में आपको देखने को मिलेगा, और scroll करके profile का सारे picture जैसे आप चेक कर पाओगे, वैसे last में देख पाओगे profile का location, आपके location से कितना distance में है, इसका permanent location, नीचे आपको मिल प्रोफाइट को hide या report करने का option, या किसी भी दोस्त को recommend करने का option, जो मुझे पता है आप नहीं करोगे, फिर आपको कोई भी photo अच्छा लगे, तो उस photo को आप comment भी कर सकते हो, कोई photo के ऊपर बाये तरफ आपको एक heart sign मिलेगा अपना comment डालने के लिए, तो इस option पे click करके को फोटो के against आप अपना compliment या comment दे पाऊगे, और photo को click करके full screen भी आप check कर पाऊगे, फिर match option के बाद like option पे जाओगे, तो कोई भी profile आपके profile को like भेसता है, या match के लिए request भेसता है, तो यहाँ पे उसका सारा details आजाएगा, तो यहाँ पे देख पाऊगे, जब भी कोई profile आप अगर आपके match preference पे आता है, तो उसको like करके आप match भी करपाऊगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो match हो गया है, आप फिर swiping में जाके swipe कर सकते हो, डाही ने तरफ उपर three dot button पे click करके आप इस profile को unmatch कर सकते हो, या unmatch या report कर सकते हो, और कोई भी match के बाद यहाँ पे आपको like का option यहाँ पे फिर से खाली हो गया है, तो भी chat option पे जाओगे, तो उपर आप देखोगे match queue में, जो profile के साथ आपका match हुआ है, वो यहाँ पे show होगा, और इस profile पे click करके आप देख पाऊगे, इसका dp, name, age, profile verified है की नहीं, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा, अगर आपक extend करना चाते हो, तो extend option पे click करके, आप अगले 24 घंटे के साथ साथ, और भी 24 घंटे add कर सकते हो, तो हर दिन आपको एक free में extend का option मिल जाएगा, 24 hours add करने के लिए, किसी भी profile के साथ, यहाँ पर भी डाहिने तरफ उपर 3 dot button पे click करके, आपको मिल जाएगा profile को unmatch करने का option, या block and report करने का option, और जब भी कोई profile 24 घंटे अंदर chat यहाँ पे initiate करता है, यहाँ पे आपको पता है, कोई भी female या women profile यहाँ पे chat initiate कर सकता है, कोई भी male या main profile यहाँ पे कोई भी match होने के बाद भी chat initiate नहीं कर सकता है, पर एक बार chat initiate होने के बाद, आपको भी 24 घंटे का time मिलेगा reply देने के लिए नहीं तो यह unmatch हो जाएगा तो यहाँ पे reply में आप jeep भेज सकते हो question game भी start कर सकते हो नीचे आपको picture share करने का option मिल जाएगा normal chatting का option मिल जाएगा jeep profile भेजने का option मिल जाएगा यहाँ पे आप audio voice record करके भी भेज सकते हो यहाँ आपने prompt question answer भी यहाँ पे start कर सकते हो उपर आपको मिल जाएगा video calling का request भेजने का option और three dot button पे आप click करोगे तो यहाँ पे voice call करने का option भी आपको मिल जाता है फिर unmatch और block and report करने का भी option मिल जाता है पर आपको without premium subscription unlimited like या swipe करने का option नहीं मिलता है जब भी आपका like खतम हो जाता है तो match option पे उपर एक pop-up message आजाता है out of likes for now और profile को नीचे scroll करके भी आगर आप like करने जाओ जब भी आपका like count खतम हो जाता है तो नीचे भी एक pop-up message आजाता है you are out of like और application के dating interface से आगर आप friend interface पे या business interface पे जाना चाते हो तो बाये तरव हर वक्त आपको मिल जाएगा three line का option जहाँ पे click करके आप bumble activation में date, make moves to find spar bfa, make friends and find community या bees, move your career forward किसी भी interface में switch कर पाऊगे वहाँ पर भी आपको ये same option मिल जाएगा अपना profile build up करने के लिए और अपना match ढूनने के लिए आप मुझे facebook, instagram और twitter में फॉलो कर सकते हो, link निजे description में दिया हुआ है, तो आज के लिए बस इतना ही दुबरा मिलते हैं किसे नया वीडियो में जहाँ सिखेंगे technology के बारे में नया कुछ, क्योंकि यहान बाटने से बढ़ता है, आप मुझे कॉमेंट करके बता हो, कि बंबल डिटिंग अप्लिकेशन का यह फूल टूटूडियल वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि नीचे कॉमेंट बॉक्स आपके लिए है, तो तब तक के लिए जैहीन, बंदे महतरम, बाई